Good morning students. Today we will start exercise 10B. Page number 144 पे आपकी बुक पे ये एक्सरसाइज गिवन है। Question number two, find the sum. Statement है 87 metre 10 centimetre, 72 metre 11 centimetre and 95 centimetre. तो सबसे पहले हमने मीटर और सेंटीमीटर को लिख लेना है। मीटर वाली क्वांटिटीज़ को मीटर के नीचे लिखेंगे, फिर सेंटीमीटर वाली क्वांटिटीज़ को सेंटीमीटर के नीचे लिखेंगे हम। तो 87 मीटर है, 87 को मीटर के नीचे लिखेंगे, 10 सेंटीमीटर है तो 10 सेंटीमीटर के नीचे लिखेंगे हम। इसी तरह से बाकी भी क्वांटिटीज़ हम एज it is ही लिखेंगे। 72 मीटर, 11 सेंटीमीटर, 95 सेंटीमीटर। तो नेक्स्ट स्टेप है 70 मीटर वाली क्वांटिटीज़ को पहले हम प्लस करेंगे। तो 5 plus one six, nine plus one ten plus one eleven. तो बेटा मैंने वन आंसर में लिखा और वन मैं मीटर में कैरी में लेके, क्यों? क्योंकि मुझे पता है कि वन मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं, हंड्रेड सेंटीमीटर। तो डियर स्टूडेंट, जब सेंटीमीटर में क्वांटिटी हंड्रेड या हंड्रेड से ऊपर हो जाती है तो कैरी किस में चला जाता है, मीटर्स में। तो अब मीटर्स वाले नंबर्स को प्लस करेंगे तो seven plus one eight plus two ten, zero answer में लिख लिया, वन कैरी में ले गए हम, तो eight plus one nine plus seven sixteen आ गया ये। तो आंसर आ गया one hundred sixty metre sixteen centimetre. Part B, two kilometre three hundred sixty metre, four kilometre two hundred seventy metre and ten kilometre six metre. तो सबसे पहले किलोमीटर और मीटर्स को लिख लेंगे हम। किलोमीटर वाली क्वांटिटीज़ को किलोमीटर्स के नीचे और मीटर वाली क्वांटिटीज़ को मीटर्स के नीचे। तो टू किलोमीटर के नीचे, थ्री हंड्रेड सिक्सटी मीटर्स के नीचे। इसी तरह से बाकी को भी लिख लेंगे हम। Four kilometre then two hundred seventy metre then ten kilometre six metre. तो सिक्स मीटर जो है उसको आप सिक्स को वंस प्लेस के नीचे लिखोगे नंबर को, क्योंकि ये थ्री नंबर्स है यहाँ पर, वंस प्लेस पे then tens then hundred, और ये सिक्स जो है इसको हम वंस प्लेस के नीचे लिखेंगे। अब मीटर वाले नंबर्स को हम पहले प्लस करेंगे। Six plus zero plus zero is equals to six, then seven plus six is equals to thirteen, one carry में आ गया, then three plus one four plus two six आ गया ये। Now four plus two is equals to six और वन, बेटा आंसर आ गया sixteen kilometre six hundred thirty six आपका मीटर। नेक्स्ट है क्वेश्चन सिक्सटी एट मीटर और thirty seven centimetre, forty metre, forty centimetre, then twenty five metre. तो मैंने आपको पहले भी जैसे बताया मीटर और सेंटीमीटर आपने लिख लेना है पहले, फिर मीटर वाले नंबर्स को मीटर के नीचे, सेंटीमीटर वाले नंबर्स को सेंटीमीटर के नीचे, फिर इनको प्लस करना है। पहले सेंटीमीटर वाले नंबर्स को प्लस करना है तो seven plus zero seven, four plus three seven, Eight plus five thirteen, three answer में लिख लेंगे, वन कैरी में ले जाएंगे। Six plus one seven plus four eleven plus two thirteen, बेटा आंसर आ गया one hundred thirty three metre seventy seven centimetre. Next part है third question, add the following sixty one kilometre seven hundred fifty five metre plus seven kilometre six hundred thirteen metre plus fifty four metre. तो पहले आप किलोमीटर मीटर लिख लेंगे, फिर मीटर वाले नंबर्स को मीटर के नीचे, देन किलोमीटर वाले नंबर्स को किलोमीटर के नीचे। अब मीटर्स वाले नंबर्स को हम पहले प्लस करेंगे, four plus three seven plus five twelve, two answer में लिख लिया, वन कैरी में ले गए नेक्स्ट डिजिट में। Five plus one six plus one seven plus five twelve, two answer में लिख लिया, वन कैरी में ले गए, then eight plus six fourteen. तो बच्चे यहाँ पर मैंने फोर लिखा और वन कैरी में किलोमीटर्स में ले गई, क्योंकि मुझे पता है कि वन किलोमीटर में थाउजेंड मीटर होते हैं। सो डियर स्टूडेंट्स, जब मीटर में क्वांटिटी आपकी थाउजेंड या थाउजेंड से अबव हो जाए तो कैरी किस में चला जाता है, मीट किलोमीटर्स में। अब किलोमीटर्स में जो नंबर्स हैं उनको प्लस करेंगे, one plus one two plus seven nine and six, six में कुछ भी प्लस नहीं हो रहा है तो सिक्स एज इट इज़ ही आ जाएगा। तो आंसर आ गया sixty nine kilometre four hundred twenty two metre. तो पार्ट बी है thirteen kilometre three hundred fifty one metre plus twenty nine kilometre six hundred seventeen metre plus one kilometre twenty metre plus eighty seven metre. तो वही सेम प्रोसीजर जो है, किलोमीटर और मीटर लिख के फिर किलोमीटर वाले नंबर्स को किलोमीटर के नीचे, मीटर वाले नंबर्स को मीटर के नीचे आपने लिख लेना है। बट आपने इस चीज़ का ध्यान रखना है, देखो जैसे ये नंबर है थर्टीन है और मीटर में है थ्री हंड्रेड फिफ्टी वन और नेक्स्ट है ट्वेंटी नाइन और मीटर में है six hundred seventeen, but next है वन किलोमीटर। तो बेटे वन जो है आपने उसको वंस प्लेस में, किलोमीटर में जो नंबर वंस प्लेस पे है उसके नीचे लिखना है, ठीक है, क्योंकि वन जो है वो वंस प्लेस के नीचे आएगा। इसी तरह से ट्वेंटी, ट्वेंटी जो है आपका ज़ीरो आपने वंस प्लेस के नीचे और टू टेंस प्लेस के नीचे। इसी तरह से एटी सेवन मीटर में आपने सेवन वंस प्लेस के नीचे और एट टेंस प्लेस के नीचे आपने लिखना है। इस तरह से आपने नंबर्स को लिखना है। और अगर मीटर में किलोमीटर में क्वांटिटी नहीं है बट मीटर में है तो किलोमीटर में आप नहीं लिखोगे और मीटर में वो क्वांटिटी लिखोगे। तो यहाँ पे देखो 87 मीटर है, किलोमीटर में नहीं है कोई भी नंबर आपको गिवन, तो आप सिर्फ 87 को मीटर के नीचे लिखोगे और किलोमीटर में कुछ भी नहीं आप लिखोगे। अब मीटर्स वाले नंबर्स को आप पहले प्लस कर लोगे, seven plus seven fourteen plus one fifteen, one carry आ गया, five plus one six plus one seven plus two nine plus eight seventeen, one carry में और सेवन आंसर में लिख लिया हमने, three plus one four plus six ten, तो ज़ीरो आंसर में लिख लिया और वन कैरी में ले गए, क्योंकि मीटर में जब क्वांटिटी हमारी थाउजेंड से अबव हो जाती है या थाउजेंड भी होती है तो कैरी किस में चला जाता है, मीटर्स में, सॉरी किलोमीटर्स में। तो three plus one four plus nine thirteen plus one fourteen आ गया ये, फोर आंसर में वन कैरी में हम किलोमीटर में यहाँ पे टेंस प्लेस पे ले जाएंगे।
तो ऐड कर देंगे नंबर्स को, ये आ जाएगा फोर। बेटा आंसर आ गया forty four kilometre seventy five metre. तो लास्ट पार्ट है इसका part E, thirty five kilometre twenty four metre plus seventy two kilometre one hundred twelve metre plus ten kilometre ninety five metre. तो किलोमीटर मीटर लिख के किलोमीटर वाले नंबर्स को किलोमीटर के नीचे और मीटर वाले नंबर्स को मीटर्स के नीचे। तो पहले मीटर्स वाले नंबर को प्लस करेंगे, five plus two seven plus four eleven, one carry में आ जाएगा, वन आंसर में लिख लेंगे, three plus one four plus nine thirteen, three answer में और वन कैरी में ले जाएंगे बच्चे, then one plus one two, और यहाँ पे आप किलोमीटर्स वाले नंबर्स को प्लस करेंगे, five plus two seven, then seven plus three ten plus one eleven. तो कितना आंसर आ गया, one hundred seventeen kilometre two hundred thirty one metre.